अब हमारा पान ही उबन गे तभी मैं इसमें चावा लेट कर रहा हूँ अब हमारे चावा का पानी पुश्ट होगे अब हम इसको दम पे लगा रहा हूँ अब लास में ने ठोड़ा सा धनिया डालने है अब थोड़ा सा पिसवा गरम मिसाला हूँ अब तो दम लगाने का दोस्तों ये सबसे बेस्ट तरीक है अगर आपका चावा ना गले तो इस तरह दम लगाने से इंचा लगा जाएगा अब लगा हूँ अब लगा हूँ अब लगा हूँ अब लगा हूँ